गगन अपनी पतनी रेखा के साथ एक छोटे से गाउं में रहता था रेखा जितने सुशील और सुन्दर थी, उतनी ही काम में महनती भी थी वो हर सुबर जल्दी से अपने घर का काम खत्म करके, खेतों में अपने पती गगन का हाथ बटाय करती थी एक दिन की बात है, रेखा और गगन अपने खेतों में काम कर रहे होते हैं, कि तब ही गगन रेखा से बोलता है अरे भाग्यवान, जरा देखो तो, हमारे पूरे खेत में कितनी हरी भरी सबजियां होगी हैं और इस बार की भिंडी की पैदावार तो सबसे साधा हुई है, और ये सब तुभारी मेहनत और लगन का कमाल है अजी सच में इस बार की भिंडी तो बहुत ही बढ़ियां होगी है गगन और रेखा के खेत के ठीक सामने केशव का भी खेत था, उसने अपने खेतों में भी बहुत सबजी आउगाई होई थी कमला गगन की हरी हरी सबजी देख कर केशव से बोलती है अजी तनिक उधर गगन के खेत में तो देखो, अजी ऐसा लगता है गगन के खेत में भिंडी की बरसाथ हो गई है, गगन के खेतों में इतनी बड़ी बड़ी हरी भरी भिंडी है और एक हमरा खेत है, जहां टेडी मकोडी भिंडी हुई है, ना जाने ये दोनों मिया भी भी म लाकर का जादू करते हैं जो इनके खेट में इतनी हरी-भरी सब्स याउगत हैं। सही कह रही हो कमला रानी अरे जितनी सुन्दर ये रेखा है उतनी ही सुन्दर इसकी भिंडी है। अजी कहा आपने तनिक दुबारा तो बोलिए। अरे मेरी रानी मैं तो उसकी भिंडी की तारीफ कर रहा था बस और तुम हो की खाम खाब आखला जाती हो। जिस वज़ा से गगन की सारी भिंडी कुछी देर में बिग गई थी। वहीं केशव की भिंडी के दाम ज्यादा होने की वज़ा से केशव की एक भी भिंडी नहीं बिगी थी। केशव भिंडी से भरा टोकरा लेकर वापिस घर आता है जिसे देखकर कमला बोलती है अजी ये का ये भिंडी से भरा टोकरा वापिस घर कहें ले आए अरे का बताएं कमला रानी इस गगन की वज़े से हमरी एक को भिंडी नहीं बिकी अजी अगर ऐसे ही रहा तो हम दोनों के खाने के लाले पढ़ जाएंगे हाँ ऐसे कुछ दिन बीथ जाते हैं गगन की भिंडी की बिक्री जादा से जादा होने लगती है वही केशव की सबजियों को कोई पूछता तक नहीं है एक दिन कमला गुसे में अपने पती केशव के साथ गगन के खेतों में जाती है और गगन से बोलती है का बात है गगन भाई बहुत खुश दिखाई दे रहे हो हम और रेखा तनी हमका ये बताओ कि तुम दोनों मिया बीवी मिलकर अपने खेतों में का जादू टोना करते हो जो तुम्हारे खेत की सबजियां खास कर इभिंडी इतना बढ़ियां होगी है एक हमरे खेत की भिंडी देखो ना जाने कैसी धेडी मकोर्डी ओगी है अरे कमला बेहन हम कोई जादू टोना नहीं करते हैं हम तो सिर्फ मेहनत करते हैं और बड़ी प्यार दुलार से अपने सबजियों के पौधों की देख भाल करते हैं तुम अपने पौधों को प्यार दुलार करती हो तो हम का अपने पौधों को मारते पीटते हैं हम अरी कमला बेहन आप अपने खेतों में कैमिकल वाली खाद डालती हो तो क्या ही बहुत अच्छा काम करती हो रेखा हसते हुए बोलती है अरे ये chemical वाली खात की वज़े से ही तो तुम्हारी भिंडी की शकल ऐसी टेड़ी मकोली है एक मेरी भिंडी को देखो कितनी बड़ी और हरी हरी है रेखा की बातों से कमला को बहुत गुस्सा आता है और वो गुस्से से रेखा से बोलती है बहुत घमंड है तुमको अपनी इन हरी-हरी भिंडियों पर अरे-अरे कमला बहन ये तो बस कुछ भी बोलती है देख भाई गगन मैं तो ये कहने आया हूँ कि तू गाउं में अपनी भिंडी बेजना बंद कर दे नहीं तो अच्छा नहीं होगा ऐसा बूल कर केशव और कमला अपने घर आ जाते हैं जरा देखो तो उस रेखा को कैसे अपनी भिंडियों की तारीफ किये जारी थी और ये कल की आई रेखा मेरा कमला रानी का मजाग बना रही थी इससे तो मैं छोड़ूंगी नहीं जी आप हाथ पर हाथ धरे बैठे रहोगे या कुछ करोगे आप भी ना जब करोगे छोटी बात ही करोगे अरे खेतों में आग लग जाने के बाद भी वो दोनों हार नहीं मानेंगे वो फिर से मेहनत करके हमसे बढ़ियां सबजियां उगा ही लेंगे और उस रेखा के हाथों में तो ना जाने कौन सा जादू है जिसकी वज़ा से उसकी सभी सबजियां इतनी बढ़ियां उखती है मैं तो कहती हूँ कि पहले उस रेखा का काम तमाम कर देते हैं फिर खेतों में आग लगा देते हैं ऐसा बूल कर कमला और केशव रेखा के खेत की ओर जाते हैं, और खेत में रेखा को अखेला पाकर उस पर चाकू से हमला कर देते हैं. बड़ा घमर्ण था ना अपनी भिंडी पर, अब मर अपने इन भिंडी के पौधों के बीच में, अजी अब देखना, इसके मरने के बाद हमारा सबसी का धंदा कैसा बढ़ियां चलेगा? हम, चाकू के वार से रेखा वहीं गिर कर अपना दम तोड़ देती है, मौका देखकर केशव भी जल्दी से खेत में आग लगा देता है, देखते ही देखते आग पूरे खेत में फैल जाती है, खेत में आग लगी देखकर सभी लोग वहाँ इकठा हो जाते हैं, कि तभी ग गगन आग पूरे खेट में फैल गई है, मुझे नहीं लगता कि रेखा भाभी इस आग जिबच पाई होगी नहीं, मेरी रेखा नहीं मर सकती रेखा को मरे हुए कुछ दिन बीच जाते हैं, मगर गगन हर वक्त बस रेखा को ही याद करके रोता रहता था वही रेखा मरने के बाद एक डरावनी चुड़ैल बन गई थी, और गगन को हर पल ऐसे रोता देख, उसे बहुत तकलिफ होती थी दूसरी और केशव का भिंडी का धंधा बढ़िया चल पड़ा था एक रात गगन अपने खेतों में बैट कर जोर-जोर से रोते हुए रेखा को पुकार रहा होता है कि तभी गगन के पास चुड़ैल आती है, जिसे देख कर गगन बहुत डर जाता है और डरते हुए बोलता है ए भगवान, मैं तो अपनी पत्नी रेखा को याद कर रहा था, मगर ये चुड़ैल कहां से आधम की अजी, आप मुझसे डरू नहीं, मैं आपकी रेखा ही हूँ जो मरने के बाद चुड़ैल बन गई हूँ फिर चुड़ैल रेखा के रूप में आ जाती है, और गगन को सारी बात बताती है ए भगवान, इतना सब कुछ तुभारे साथ हुआ, और मैं अब तक यही सोचता रहा, कि खेत में आग लग जाने से तुभारी मौत हो गई है केशव और कमला बेहन को तो मैं छोड़ूँगा नहीं अगर मुझे इन दोनों को ऐसे ही मारना होता, तो मैं कपका इनको मार चुकी होती पर मैं चाहती हूँ कि मेरे मरने के सच्चाई सभी गाउवालों के सामने आए सभी को पता चले कि मेरी मौत खेत में जलने की वज़े से नहीं बलकि केशव और कमला बेहन के चाकु मारने की वज़े से हुई है और हमारे खेत में आग भी इनी दोनों ने लगाई है तभी मेरी आत्मा को शांती मिलेगी पर ये सब होगा कैसे मैं एक लड़की का रूप लेकर आपके साथ खेतों में काम करूंगी और अपनी चुडैल की शक्ती से कुछी दिनों में खेतों भे धेर सारी बढ़ियां-बढ़ियां भिंडी उगा दूंगी जिसे आप गाउं में बेचाना मैं जानती हूँ कि गाउं के सभी लोग सिर्फ हमारी ही भिंडी खरीदना पसंद करेंगे और ये सब कमला और केशव को कताई बरदाश नहीं होगा और मैं जानती हूँ कि वो दोनों फिर से इस गलती को दोराएंगे इससे पहले की मौका देखकर वो दोनों फिर से मुझे मारने आए, आप जाकर गाउवालों को बुला लाना फिर रेखा चुडएल एक लड़की का रूप लेकर गगन के साथ खेतों में काम करने लगती है कुछी दिनों में पूरे खेत में हरी-हरी भिंडी उगाती है तभी कमला और केशव की नजर गगन के खेत में उग्रई भिंडी पर पड़ती है अजी तनिक देखो तो ये गगन ना जाने किस लड़की को अपने खेतों में काम करने को पकड़ लाए है जब से ये लड़की आई है तब से गगन के खेत की तो सूर्टे बदल गई है इन दोनों ने तो फिर से बड़ी जल्दी अपने खेतों में इतनी बड़ी हाँ फिंडी उगा ली है जी अजी अब तो हमारा समसी बेचने का धंदा फिर से चौपट हो जाएगा जी अरे मेरी कमला रानी तुम काहे को इतना परेशान होती हो है अरे जैसे उस रेखा को हमने अपने रास्ते से हटाया है वैसे ही से हटा देंगे और इस बार इस गगन के खेत में ऐसे आग रखाएंगे कि दोबारा सबजी उगाने की सोचेगा भी नहीं अगले दिन रेखा चुडैल गगन से बोलती है अजी आज दिन में मैं अकेले खेतों में काम करूँगी आपको सब पता है ना कि क्या करना है फिर दिन में जब रेखा चुडैल एक लड़की के रूप में खेतों में अकेले काम कर रही होती है तो मौका देखकर कमला और केशव चाकू लेकर उस लड़की के पास जाते हैं और उसके पेट में चाकू घोपकर उसे मार डालते हैं तब तक गगन भी गाउवालों को कमला और केशव की सच्चाई बता कर अपने साथ खेत पर ले आता है अरे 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 तुम सब गाउवाले यहां कैसे आ गए अरे हमने कचु नहीं किया तब ही वो लड़की अपनी आँखे खोल कर उट खड़ी होती है और चुडैल के रूप में आ जाती है क्या कहा तुने कि तुने कुछ नहीं किया अरे जैसे तुने रेखा को मारा वैसे ही तुने इस लड़की को भी मार डाला अरे मर गए रे ये लड़की तो मरता ही चुडैल बन गई जी अब हमरा का होगा जी अरे चुडैल जी हमने कचु नहीं किया है हाँ चुडैल गुस्से से बोलती है क्या का तुने कि तुने कुछ नहीं किया तुम दुनों ने रेखा को मार कर उसके खेत में आग लगा दी और कहती है कि मैंने कुछ नहीं किया अरे ये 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 तुम का बखे जा रही हो हमें नहीं पता कि वो रेखा कैसे मरी और खेत में आग किसने लगाई चुडएल गुस्से में आकर कमला का गला पकर लेती है मैं ही रेखा हूँ जो मरने के बाद चुडएल बन गई और तू बोलती है कि तुने रेखा को नहीं मारा केशव की बात सुनकर सभी गावाले केशव और कमला को पकड़ कर कड़ी सजा देते हैं उन दोनों को सजा मिलते ही रेखा की आत्मा को शान्ती मिल जाती है और वो हमेशा के लिए वहां से चरी जाती है और लेखा की बाती है